कुतुबुद्दीन ऐबक मोहम्मद गोरी का गुलाम था। उसने भारत में जिस राजवंश की स्थापना की उसे गुलाम वंश Slave Dynasty कहते हैं। इस Slave Dynasty वंश ने 1206 से 1290 ईस्वी तक चौरासी साल तक राज किया। इस काल में कुतुबुद्दीन ऐबक ने दिल्ली में नष्ट किए गए हिंदू मंदिरों के खंडरों से प्रसिद्ध कुतुब मीनार का निर्माण किया। इसी काल में उसकी पुत्री प्रथम महिला शासक रजिया सुल्तान ने भी शासन किया। इस Slave Dynasty काल का अन्य महत्वपूर्ण शासक बल बलबन था, जिसने साम्राज्य को संगठित किया, प्रशासनिक ढांचा तैयार किया, विजय की। बलबन के कमजोर उत्तराधिकारी राज्य को आगे ना चला सके और सुल्तान में अराजकता फैल गई। आइए अब आपको बताते हैं गुलाम वंश के सभी सुल्तानों के बारे में। गुलाम वंश का पहला शासक कुतुबुद्दीन ऐबक था, जिसे पहली बार सुल्तान की उपाधि से नवाजा गया था। कुतुबुद्दीन ऐबक ने 1206 ईस्वी से 1210 ईस्वी तक राज किया। कुतुबुद्दीन का जन्म तुर्किस्तान में एक तुर्की परिवार में हुआ था। बचपन में ही कुतुबुद्दीन ऐबक को गुलाम के रूप में बेच दिया गया और पारस में एक स्थानीय काजी ने उसे खरीदकर उसे बड़ा किया। उसने मालिक की मौत के बाद उसके बेटे मोहम्मद गोरी का वो गुलाम बना। आखिरकार कुतुबुद्दीन को सेना में भर्ती कर लिया गया। आगे चलकर गोरी के शासनकाल में वो एक सक्षम सेनापति बना। ग्यारह सौ तिरानवे में दिल्ली पर कब्जा करने के बाद गोरी वापस खुरासान लौट गया। अपने पीछे उत्तर पश्चिमी भारत की कमान कुतुबुद्दीन ऐबक के हाथों में सौंप दी। दिल्ली को अपना मुख्यालय बनाकर कुतुब ने गंगा से यमुना तक के हिस्से पर कब्जा किया। 1206 में जब गोरी की हत्या हो गई तब कुतुबुद्दीन ऐबक को उसका उत्तराधिकारी घोषित किया गया। हालांकि गुलाम होने के बावजूद उसने दासत्व को किनारे कर आगे बढ़ता गया। उसने अपने विद्रोहियों मुल्तान के नसीरुद्दीन और गजनी के ताजुद्दीन को कुचलकर अपना साम्राज्य बनाया। कुतुबुद्दीन ऐबक ने लाहौर को अपनी राजधानी बनाया और दिल्ली सहित उत्तरी भारत के अधिकांश हिस्सों पर अपना आधिपत्य कर लिया था। उसने अपने शासन में अजमेर में ढाई दिन का झोपड़ा, दिल्ली में कुवैतुल इस्लाम मस्जिद और कुतुब मीनार का निर्माण करवाया था। 1210 में लाहौर में पोलो का खेल खेलते हुए कुतुबुद्दीन ऐबक घोड़े से गिर गया था। उसकी चोटों से उसकी मौत हो गई थी। उसे लाहौर के अनारकली बाजार में दफन किया गया था। दिल्ली सल्तनत का दूसरा सुल्तान कुतुबुद्दीन ऐबक का बेटा आरम शाह था। उसने 1210 ईस्वी से 1211 ईस्वी तक राज किया था। चिलगानी नामक एक धूर्त मंत्री ने उसके खिलाफ एक साजिश रची और बदाऊं के शासक इल्तुतमिश को आराम शाह के स्थान पर तख्त पर बिठाया। इल्तुतमिश ने दिल्ली के निकट 1211 में आराम शाह को युद्ध से पराजित किया और खुद को सुल्तान घोषित कर दिया। आराम शाह का इस घटना के बाद क्या हुआ, इतिहास में उसकी पूर्ण जानकारी नहीं है। गुलाम वंश का तीसरा सुल्तान शमशुद्दीन इल्तुतमिश था, जिसने नसीर अमीर उल मोमिन नामक पद से नवाजा गया। इल्तुतमिश ने 1211 से लेकर 1236 तक राज किया था। उसने अपनी राजधानी लाहौर से बदलकर दिल्ली कर दी और राजकोष को तिगुना कर दिया था। उसने दिल्ली पर अपनी दावेदारी रखने वाले मुल्तान के नसीरुद्दीन और गजनी के ताजुद्दीन को पराजित किया था। 1221 में मंगोल शासक चंगेज खां अब जलालुद्दीन मंगबरनी का पीछा करते हुए भारत आ पहुंचा था, जिसे सिंधु घाटी के युद्ध में उसे पराजित कर दिया था। चंगेज खां की मौत के बाद इल्तुतमिश ने वापस उत्तरी भारत के अपने खोए हुए इलाके को वापस कब्जाया। उसने 1230 में मेहरौली में होज शमसी जलाशय का निर्माण कराया और 1231 में दिल्ली में अपना इस्लामी समाधि सुल्तान घड़ी का निर्माण करवाया। गुलाम वंश का चौथा सुल्तान रुकनुद्दीन फिरोज इल्तुतमिश का बेटा था, जिसने अप्रैल 1236 से नवंबर 1236 तक राज किया। उसने केवल सात महीने शासन किया और उसकी मां शाह तुर्का उसी सरकार को सभी काम संभाल रही थी। उसने खुद अपने आप को व्यसनों से घेर लिया था, जिससे जनता में आक्रोश फैल गया था। 9 नवंबर 1236 को रुकनुद्दीन फिरोज और उसकी मां शाह तुर्का को चेलगानी ने मौत के घाट उतार दिया था। गुलाम वंश का पांचवा शासक एक महिला थी, जिसका नाम रजिया सुल्तान था। रजिया सुल्तान भारत की पहली महिला शासक थी, जिसने 1236 ईस्वी से 1240 ईस्वी तक शासन किया था। उसने सत्ता को बखूबी संभाला, जिससे उसकी मंत्री उससे बहुत खुश रहते थे। बाद में उसके संबंध एक अफ्रीकन जमालुद्दीन के साथ बढ़ने लगे, जिससे मंत्रियों के बीच नस्लीय विरोध बढ़ने लगा था। रजिया सुल्तान को एक शक्तिशाली मंत्री मालिक अल्तुनिया ने पराजित किया, जिससे बाद में उसने विवाह कर लिया। रजिया का भाई बहराम अब सत्ता को हथियाना चाहता था, इसलिए उसने संगठन बनाकर सुल्ताना और उसके पति को युद्ध में पराजित किया। दोनों पति पत्नी भागते भागते कैथल पहुंचे, जहां पहुंची हुई फौजों ने उनका साथ देने से इनकार कर दिया। बाद में वो दोनों जाटों के हाथ आ गए और उन दोनों को लूटकर 14 अक्टूबर 1240 को उनकी हत्या कर दी गई। गुलाम वंश के छठे सुल्तान का पद बहराम ने लिया और 1240 से लेकर 1242 तक शासन किया। उसके शासन के दौरान मंगोल ने पंजाब पर आक्रमण बोल दिया और लाहौर पर कब्जा कर लिया। बहराम मंगोल के खिलाफ कोई रणनीति बनाने में बहुत कमजोर था और चिलगानी ने भी उसे धोखा देते हुए दिल्ली के किले को घेर लिया और 1242 में मौत के घाट उतार दिया। गुलाम वंश का सातवां सुल्तान अलाउद्दीन मसूद था, जिसने 1242 से 1246 तक शासन किया था। वो असल में चिलगानी के हाथ की कठपुतली था और सरकार ने उसका कोई रुतबा नहीं था। इसके अलावा मनोरंजन और मदिरा में लिप्त होने के कारण मंत्री उससे नाराज थे। 1246 में अलाउद्दीन के मंत्री ने मिलकर उसको हटाकर इल्तुतमिश के दूसरे बेटे नसीरुद्दीन महमूद को सत्ता सौंप दी। नसीरुद्दीन महमूद गुलाम वंश का आठवां सुल्तान था, जिसने 1246 से 1266 तक शासन किया। महमूद बहुत धार्मिक था और अपना अधिकतर वक्त प्रार्थना में बिताता था। वो गरीबों और जरूरतमंदों की मदद करने के कारण जनता में लोकप्रिय था। उसके नयाब सुल्तान गयासुद्दीन बलबन में प्रशासनिक मामलों से उसके अलग कर खुद को शासन बना दिया था। गयासुद्दीन बलबन गुलाम वंश का नवा सुल्तान था, जिसने 1266 से लेकर 1287 तक शासन किया। बलबन ने सबसे पहले चिलकानी के मंत्रियों को तोड़ा। उसने अपने शासन ने शांति और सौहार्द फैलाई थी। बलबन चाहता था उसके शासन में सभी उसके प्रति वफादार रहे। इसके लिए उसने पर्याप्त जासूस प्रणाली लगा रखी थी। मुइजुद्दीन मोहम्मद गुलाम वंश का दसवां और अंतिम सुल्तान था, जिसने 1287 से 1290 तक शासन किया था। युवा अवस्था में ही सत्ता हाथ में आने से उसने सारे प्रशासनिक मामलों पर ध्यान नहीं दिया। चार वर्ष बाद उसके साथ पक्षाघात हो गया और एक खिलजी मंत्री ने उसकी हत्या कर दी। उसके तीन साल के बेटे कयूमर को उत्तराधिकारी बनाया गया, लेकिन खिलजी वंश के उदय के साथ गुलाम वंश का अंत हो चुका था। तो ये थी कहानी Slave Dynasty और उनके शासकों की। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट जरूर करें।